Hello friends, welcome to royal study. दोस्तों आज के इस वीडियो में MPPSC pre 2023 का स्पेशल Analysis आपके लिए लेकर आ चुके हैं। फाइनली आपका पेपर हो चुका है 17 दिसंबर 2023 को। हमारे पास में सेट बी आ चुका है और इसको हम कंप्लीट Analysis आपको कवर करवाएंगे। यानी कि आपका जो पूरा पेपर है इसमें 100 क्वेश्चंस आपके आए हैं, टोटल 200 का आपका पेपर है, दो घंटे को आपका टाइम दिया गया था। तो यानी कि पूरा का जो पूरा पेपर है यहाँ पर हम सोल्व करवाने वाले हैं। सो इस वीडियो को आप लास्ट तक देखिएगा क्योंकि यहाँ पर सारे आंसर आपको पता चलने वाले हैं। तो आइए स्टार्ट करते हैं बिना किसी देरी के। उससे पहले आप सभी से रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पर सेलेक्ट कर दीजिएगा ताकि जो भी नया वीडियो आए सबसे पहले आप सभी के पास में पहुंच पाए। और अगर आप चाहते हैं कि आपको इस वीडियो की PDF फाइल मिले तो आपको क्या करना है, डिस्क्रिप्शन में आपको टेलीग्राम की लिंक दे रखी है तो डिस्क्रिप्शन से उसको आप ज्वाइन कर लीजिएगा। अगर नहीं करके रखा है तो वहां से आपको सीधे सीधे PDF मिल जाएगी। तो आइए हम स्टार्ट करते हैं हमारे फर्स्ट क्वेश्चन से। फर्स्ट क्वेश्चन है हमारा, साइबर सुरक्षा में एक फायरवॉल का क्या उद्देश्य होता है? यह पहला क्वेश्चन आपसे पूछा गया है। देखिए साइबर सुरक्षा में एक फायरवॉल का जो उद्देश्य होता है ये होता है एक नेटवर्क की अनाधिकृत पहुंच को अवरुद्ध करना, ये इसका मुख्य उद्देश्य बेसिकली होता है। तो आपका जो यहाँ से करेक्ट आंसर रहेगा ये ऑप्शन नंबर बी के साथ में करेक्ट हो रहेगा, है ना। Correct answer option number B के साथ में चला जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नेक्स्ट है हमारा, फ्लिपकार्ट, अलीबाबा और अमेजन किसके उदाहरण है, ये आपको पूछा है आपसे। ये तीनों किसके उदाहरण है? तो आपका जो करेक्ट आंसर रहेगा ये option number C. I think आप सभी लोगों को पता है, इससे पहले 2022 की जो प्रे हुई थी उसमें भी ये क्वेश्चन आपका इसी तरह से पूछा गया था। बी टू सी यानी कि सी ऑप्शन करेक्ट आंसर हो जाएगा। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा साइबर हमले का एक प्रकार है जिसमें उपयोगकर्ता को संवेदनशील सूचना को जाहिर करने के लिए छल करना शामिल है? आपका यहां से जो करेक्ट आंसर चला जाएगा फिशिंग हमला इसको बोला जाता है। और इसी तरह से आपके प्री की जो एग्जाम होती है उसमें लगातार क्वेश्चंस पूछे ही जाते हैं, हर साल इस तरह के क्वेश्चंस आपको देखने को मिलते हैं। हमारा फर्स्ट ऑप्शन करेक्ट आंसर हो जाएगा, फिशिंग हमला इसको बोला जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा एक ई प्रोक्योरमेंट पोर्टल नहीं है, यानी कि ई प्रोक्योरमेंट जो पोर्टल है इनमें से कौन सा नहीं है? तो इनमें आपको चार ऑप्शन आपको दे रखे हैं। अब आपका जो करेक्ट आंसर है यहाँ से एमपी ऑनलाइन चला जाएगा। एमपी ऑनलाइन जो है ये एक ई प्रोक्योरमेंट पोर्टल नहीं है, बाकी ये तीनों हैं, तो MP online C option correct answer रहेगा। अगला क्वेश्चन है, ई कॉमर्स का निम्नलिखित में से कौन सा लाभ है? ई कॉमर्स का लाभ इनमें से कौन सा है? तो इनमें से ई कॉमर्स का जो लाभ है यह है ट्वेंटी फोर बाई सेवन कार्य करने की क्षमता, ये ई कॉमर्स का एक लाभ है, यानी कि फर्स्ट ऑप्शन ही इस क्वेश्चन का हमारा करेक्ट आंसर चला जाएगा। ये चौबीस घंटे सातों दिन कार्य करने की क्षमता रखता है ई कॉमर्स, तो ये इसका सबसे बड़ा लाभ है या लाभ आपसे दे रखा है, बाकी और जो है उचित ऑप्शंस नहीं है। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा इंटरनेट कनेक्शन का एक प्रकार है जो टेलीफोन लाइनों का प्रयोग करता है? आपका करेक्ट आंसर यहाँ से डीएसएल चला जाएगा। डीएसएल एक इंटरनेट कनेक्शन का एक प्रकार है जो टेलीफोन लाइनों का प्रयोग करता है। फर्स्ट ऑप्शन हमारा करेक्ट आंसर यहाँ से हो जाएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर आगे बढ़ते हैं। देखिए ये इंग्लिश में भी अगर आप इंग्लिश प्रेफर करते हैं तो आप इंग्लिश में भी इसका चेकआउट कर सकते हैं, टिक कर सकते हैं अपने अकॉर्डिंग। हम पीडीएफ आपको टेलीग्राम पर दे देंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, डैश वह प्रक्रिया है जिसमें जिसके द्वारा रिसीवर संदेश को के स्रोत के द्वारा प्रयोग किए गए संकेतों की व्याख्या करता है। डैश वह प्रक्रिया है जिसके द्वारा रिसीवर संदेश के स्रोत के द्वारा प्रयोग किए गए संकेतों की व्याख्या करता है। सही जवाब चला जाएगा विसंकेतन, यानी कि हमारा बी ऑप्शन करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दूसरी पीढ़ी के कंप्यूटरों में कौन से इलेक्ट्रॉनिक उपकरण का प्रयोग किया गया था? दूसरी पीढ़ी के कंप्यूटरों में जो यूज होता था इलेक्ट्रॉनिक उपकरण, इसका नाम क्या था? ये नाम आपको बताना है। तो इसमें ट्रांजिस्टर का यूज होता था दूसरी पीढ़ी के कंप्यूटरों में, यानी कि हमारा सी ऑप्शन करेक्ट आंसर रहेगा। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा वेब ब्राउजर नहीं है? देखिए इस चीज को आपको थोड़ा सा ये नहीं जो वर्ड है स्पेशली पीएससी खास करके बच्चों को कंफ्यूज करने के लिए देता है। मैंने कुल मिलाकर अगर अपन देखें तो यहाँ पर ये जो नहीं वर्ड है इसको कई बार हम सीरियस नहीं लेते हैं, नहीं पढ़ पाते हैं और हम बोल देते हैं कि कौन सा वेब ब्राउज़र है। नहीं को हम कभी-कभी सीरियस नहीं लेते या दिख ही नहीं पाता है हम, तो उस वजह से हमारा क्वेश्चन गलत हो जाता है और इसी तरह से खास करके वो इसको हाईलाइट करके रखता है। तो निम्नलिखित में से कौन सा वेब ब्राउजर नहीं है? Internet Explorer, Mozilla Firefox, Google Chrome, Yahoo. तो Internet Explorer, Mozilla Firefox, Google Chrome ये सभी वेब ब्राउजर हैं। याहू ये सर्च इंजन है। तो आपसे क्या पूछा है, कौन सा वेब ब्राउजर नहीं है? तो याहू ही नहीं है क्योंकि ये सर्च इंजन है। ऑप्शन नंबर डी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चैट जीपीटी का विकास किसके द्वारा किया गया? चैट जीपीटी का जो विकास किया गया किसके द्वारा किया गया? आपका करेक्ट आंसर चला जाएगा ओपन एआई के द्वारा चैट जीपीटी जो है इसका विकास किया गया, इसको डेवलप भी किया गया। हमारा बी ऑप्शन करेक्ट आंसर रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है, निकल कर आ रहा है आपका, निम्नलिखित में से कौन सा सुमेलित नहीं है? इनमें से कौन सा सुमेलित नहीं है ये आपको पहचानना है। चारों में से जो सुमेलित नहीं है उसको आपको क्लिक करना है। तो देखिए इनमें से जो आपका केंद्रीय भारतीय भाषा संस्थान है मुंबई दे रखा है, ये आपका जो है सुमेलित नहीं है, यानी कि इस क्वेश्चन का जो ऑप्शन नंबर सी है ये आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्लियर है? बाकी सभी सुमेलित है, ये एक सुमेलित नहीं है, यही आपसे पूछा है सी वाला। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसको विज्ञान और इंजीनियरिंग के क्षेत्र में पद्म विभूषण 2023 प्रदान किया गया? अब कुछ लोग ऐसे आपको कंफ्यूज करते हैं कि करंट अफेयर पीएससी में नहीं आता है। गाइज 100% करंट अफेयर आपका पीएससी में आता है। इसके कुछ उदाहरण यहाँ पर आप देख लीजिएगा, करीबन 5 से 6 क्वेश्चन आपके करंट अफेयर से बने हैं। ये बैक टू बैक दो क्वेश्चन आप देख सकते हैं, 2020 के करंट से बनाए, 2023 के करंट से बनाए हैं, यानी कि लेटेस्ट करंट भी पूछा जाता है और पिछले एक दो साल पुराना करंट भी पीएससी में पूछा जाता है। तो विज्ञान और इंजीनियरिंग के क्षेत्र में पद्म विभूषण 2023 से किसको सम्मानित किया गया या किसको मिला है? तो ये मिला श्री नरेंद्र सिंह कपानी को। Option number D correct answer आपका हो जाएगा।
अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी खिलाड़ी टोक्यो ओलंपिक 2020 में भारतीय महिला हॉकी टीम में शामिल रही है? इनका नाम आपको बताना है और इनका जो नाम है यह है सुशीला चानू, मोनिका, वंदना कटारिया, यानी कि सारी की सारी तीनों 2020 में भारतीय महिला हॉकी टीम में शामिल रही टोक्यो ओलंपिक में। तो ऑप्शन नंबर डी उपयुक्त सभी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, amateur kabaddi federation of India, है ना, amateur kabaddi federation of India A K A K F I ये होता है, इसका मुख्यालय कहाँ पर स्थित है? काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और सही जवाब आपका हो जाएगा जयपुर में, जयपुर राजस्थान आपका ऑप्शन नंबर सी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार 2022 किस खिलाड़ी को प्रदान किया गया? राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार था ये, इसका नाम बदलकर मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार किया गया। तो 2022 में आपसे पूछा है कि ये 2022 में किसको दिया गया? शरद कमल को दिया गया। शरद कमल, यहाँ से option number D correct answer आपका हो जाएगा। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं हम। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत ने अपना पहला एक दिवसीय अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट मैच किस देश के साथ और किस वर्ष में खेला था? तो भारत ने अपना पहला एक दिवसीय अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट मैच जो खेला था ये खेला था इंग्लैंड के साथ में और ये खेला था 1974 में, है ना। तो दो ऑप्शन आपको मिले हैं इसी तरह से, इंग्लैंड 1975 और 1974। तो आपका डी ऑप्शन इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा, क्योंकि सबसे पहले जो खेला था भारत ने अपना पहला एक दिवसीय अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट ये खेला था इंग्लैंड के साथ में 1974 में। अगला क्वेश्चन है, 21 जून को अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस के रूप में मनाया जाता है, तो किस वर्ष से ये बेसिकली प्रारंभ हुआ है, ये आपसे क्वेश्चन बना है। काफी ज्यादा इजी क्वेश्चन है, आई थिंक आप सभी लोगों को ये क्वेश्चन पता होगा। करेक्ट आंसर हो जाएगा 2015 से, यानी कि बी ऑप्शन करेक्ट आंसर रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सेंट्रल बैंकिंग अवार्ड 2023 में गवर्नर ऑफ द ईयर पुरस्कार किस देश के सेंट्रल बैंक के गवर्नर को प्रदान किया गया था? तो इनका नाम आपको बताना है, इनका नाम है भारत, यानी कि देश, आपको देश का नाम पूछा है, यानी कि कंट्री का नाम पूछा है, तो कंट्री भारत है। भारत के सेंट्रल बैंक के गवर्नर को ये प्रदान किया गया और governor of the year award है ये सेंट्रल बैंकिंग अवार्ड 2023 में। भारत आपका डी ऑप्शन करेक्ट आंसर रहेगा। अगला क्वेश्चन है, प्रथम भारतीय महिला सैनिक स्काई ड्राइवर कौन है? इनका नाम आपको बताना है, तो इनका नाम है Manju. Manju B option correct answer रहेगा। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस उद्योगपति को भारत का इस्पात पुरुष कहा जाता है? भारत का इस्पात पुरुष जो कहा जाता है ये किसे कहा जाता है, ये क्वेश्चन बना है जमशेद जे ईरानी, आपका सी ऑप्शन करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं, चित्रकूट धार्मिक स्थल को किस एक अन्य नाम से भी पहचाना गया है? चित्रकूट को किस एक अन्य और नाम से जाना जाता है, ये आपसे बेसिकली क्वेश्चन बना है। इसको देखिए चारों ऑप्शन आपको मिले हैं और इसमें से आपका जो फर्स्ट ऑप्शन दे रखा है जगतपुरी, ये आपका करेक्ट आंसर रहेगा, इसके नाम से इसको पहचाना गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मुकुल किसकी प्रसिद्ध साहित्यिक रचना है? काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। यह है सुभद्रा कुमारी चौहान की। Subhadra Kumari Chauhan D option correct answer रहेगा।
अगला क्वेश्चन है, ऐतिहासिक मतंगेश्वर मंदिर कहाँ पर स्थित है? तो ऐतिहासिक मतंगेश्वर जो मंदिर है इसका नाम ही मतंगेश्वर मंदिर है और ये देखने को मिलता है आपको खजुराहो में। खजुराहो में वैसे तो कई सारे मंदिर है, क्लियर है, तो उसमें एक ये मतंगेश्वर मंदिर भी यहीं पर देखने को मिलता है। हमारा सी ऑप्शन करेक्ट आंसर रहेगा। अगला क्वेश्चन है, दीवार पर मिट्टी से बनाई जाने वाली नोहडोरा अलंकरण किस जनजाति की विशेषता है या किस जनजाति के द्वारा बनाई जाती है? इस तरह से ये क्वेश्चन आपका पूछा गया। तो इस क्वेश्चन का आपका करेक्ट आंसर गोंड रहेगा, यानी कि नोहडोरा जो अलंकरण है या मिट्टी पर दीवार, मिट्टी द्वारा दीवार पर जो आकृति बेसिकली अलंकरण बनाया जाता है, इसको किस जनजाति की विशेषता है ये है? तो गोंड जनजाति आपका डी ऑप्शन इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं हम। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, भीमा नायक का संबंध किस रियासत से था? ये क्वेश्चन आपका नेक्स्ट नेक्स्ट बना है। हमारा करेक्ट आंसर बड़वानी चला जाएगा क्योंकि बड़वानी से ही सीधा इनका संबंध है। और ये क्वेश्चन अभी लेटेस्ट अगर अपन देखें तो करंट में भी था बड़वानी भीमा नायक से रिलेटेड, तो हमारा बी ऑप्शन इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है, जनजाति नेता सीताराम कंवर और रघुराम सिंह, माफ कीजिएगा, रघुनाथ सिंह मंडलोई भिलाला अंग्रेज विरोधी क्रांति में कब शामिल हुए थे? ये जो शामिल हुए थे ये हुए थे अठारह सौ सत्तावन ईस्वी में, अठारह सौ सत्तावन बी ऑप्शन करेक्ट आंसर रहेगा। अगला क्वेश्चन है, सागर के आंचलिक क्षेत्रों में दीपावली के अवसर पर कौन सा लोक नृत्य प्रचलित है? सागर के आंचलिक क्षेत्रों में दीपावली के अवसर पर जो लोक नृत्य बेसिकली प्रचलित है, ये जो लोक नृत्य है इसका नाम है मौनी नृत्य, इसको कहा जाता है। फर्स्ट ऑप्शन इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम। अगला क्वेश्चन है, रामचंद्रिका किसकी प्रसिद्ध रचना है? आई थिंक आप सभी लोगों को पता है, काफी सारी बार ये क्वेश्चन आपका पूछा जा चुका है। केशव दास आपका करेक्ट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर सी के साथ में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्वतंत्रता आंदोलन में निवाड़ी जिले की थोना लोहारी गोलीकांड की घटना जो है कब घटित हुई थी? स्वतंत्रता आंदोलन के दौरान ये घटित हुई थी और ये घटना हुई थी उन्नीस सौ उनचालीस में घटित। तो हमारा सी ऑप्शन इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर रहेगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नेक्स्ट है हमारा, बालकृष्ण शर्मा नवीन ने दो काव्य प्राणादर्पण तथा आत्मोत्सर्ग किस पर लिखे हैं? तो बाल शर्मा नवीन के द्वारा ये लिखे गए और ये किसके ऊपर इन्होंने लिखे हैं ये आपसे पूछा गया, तो गणेश शंकर विद्यार्थी के ऊपर इन्होंने लिखे हैं। आपका जो करेक्ट आंसर रहेगा फर्स्ट ऑप्शन यहाँ से चला जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है हमारा, देखिए क्वेश्चन है, ग्रीन मफलर किस प्रदूषण से संबंधित है? ग्रीन मफलर का जो संबंध है ये ध्वनि प्रदूषण से, ध्वनि हमारा सी ऑप्शन इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, पारिस्थितिकी तंत्र में ऊर्जा का प्रवाह निम्न में से निम्न से उच्च पोषण यानी ट्रॉफिक स्तर पर जाने से कम होता है, इसे निम्नलिखित के द्वारा समझा जा सकता है। यानी कि पारिस्थितिक तंत्र में ऊर्जा का जो प्रवाह होता है निम्न से उच्च पोषण स्तर पर जाने से कम होता है, इसे निम्नलिखित द्वारा समझा जा सकता है। तो इसे कैसे समझा जा सकता है, किस ऑप्शंस के थ्रू, आपका करेक्ट आंसर क्या रहेगा? तो इसको उष्मा उष्मा गतिकी तो उष्मागतिकी के द्वितीय नियम के द्वारा इसको आसानी से समझा जा सकता है। हमारा यहाँ से option number B correct answer हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है हमारा ऑस्टियोक्लास्ट्स जो होते हैं निम्नलिखित में से किससे संबंधित हैं? तो ऑस्टियोक्लॉट्स जो है ये किससे संबंधित है? आपका करेक्ट आंसर यहाँ से हो जाएगा हड्डी के निर्माण से या हड्डी का निर्माण, फर्स्ट ऑप्शन करेक्ट आंसर रहेगा। अगला क्वेश्चन है हमारा, वर्ष 2024 को अंतर्राष्ट्रीय केमिकल केमेलिड यानी उष्ट्रगण वर्ष किसने घोषित किया? क्लियर है? वर्ष 2024 को अंतर्राष्ट्रीय केमेलिड वर्ष किसने घोषित किया? आपको चार ऑप्शन मिले हैं जो कि अंतर्राष्ट्रीय संस्थान है इनके इनसे रिलेटेड, तो इन्हीं में से आपका एक राइट आंसर है और वही आपको क्लिक करना है। आपका करेक्ट आंसर यहाँ से यूएन चला जाएगा, यानी कि फर्स्ट ऑप्शन करेक्ट आंसर रहेगा। अगले क्वेश्चन को देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा कृषि पद्धतियां का सही क्रम है? अब गाइज ये कृषि की पद्धति होती है, यानी कि कृषि की जो बेसिकली बुआई की जाती है तो उसकी पद्धति होती है कि पहले कौन सा काम करना है, उसके बाद में क्या करना है, उसके बाद में क्या करना है और उसके बाद में आपको क्या करना है। तो इस तरीके से अगर जो लोग गांव से बिलोंग करते हैं तो उनको तो सारा ही पता होगा इससे रिलेटेड। हर बार एक दो क्वेश्चन इसी तरह से बनते हैं कि आसानी से जो गांव के लोग हैं वो आसानी से बिना पढ़े ही उस क्वेश्चन को बना लेंगे, है ना। खैर कोई बात नहीं, आप भी समझ जाएंगे अगर आपसे गांव से बिलोंग नहीं करते हैं तो। तो देखिए कृषि पद्धतियों का जो सही क्रम है, सबसे पहले क्या होता है, मिट्टी को तैयार की जाती है, यानी कि सबसे पहले तो मिट्टी तैयार होती है, फिर उसके बाद में मिट्टी तो तैयार हो गई, उसके बाद में बुआई होती है उसमें, फिर उसमें पानी निकालना यानी सिंचाई होती है, और फिर फिर सिंचाई के बाद में उसकी कटाई होती है। तो ऑप्शंस के अकॉर्डिंग भी इस तरह के क्वेश्चंस को किया जा सकता है, यानी कि ऑप्शंस देखकर ही टिक किया जा सकता है। तो बी ऑप्शन इस क्वेश्चन का आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा भारत का विश्व स्तर पर स्वीकृत राष्ट्रीय हॉटस्पॉट नहीं है? इनमें से कौन सा नहीं है, ये आपसे पूछा है। आपका correct answer option number B Naro hills के फेवर में जाएगा, क्योंकि ये जो है विश्व स्तर पर स्वीकृत राष्ट्रीय हॉटस्पॉट नहीं है। बाकी हिमालय, सुंडालैंड, पश्चिमी घाट ये है। बी ऑप्शन इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगले क्वेश्चन को देखते हैं हम। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, निम्नलिखित में से कौन सा भारत सरकार का राष्ट्रीय पोषण कार्यक्रम नहीं है? इनमें से कौन सा नहीं है? आपका यहाँ से correct answer option number D रहेगा, यानी कि राष्ट्रीय मौखिक स्वास्थ्य कार्यक्रम ये भारत सरकार का राष्ट्रीय पोषण कार्यक्रम नहीं है। डी ऑप्शन करेक्ट आंसर रहेगा। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा सबसे स्थिर पारिस्थितिकी तंत्र है? सबसे स्थिर सबसे स्थिर पारिस्थितिकी तंत्र इनमें से कौन सा है? तो करेक्ट आंसर समुद्री पारिस्थितिकी तंत्र आपका रहेगा, क्योंकि ये जो है सबसे स्थिर पारिस्थितिकी तंत्र है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा जैव निम्नीकरण निम्नीकरणी यानी बायोडिग्रेडेबल प्रदूषक नहीं है? जैव निम्नीकरण प्रदूषक नहीं है, इनमें से कौन सा नहीं है? तो इनमें से ये इस तरह का क्वेश्चन पिछले साल भी आपका बना था, सेम टू सेम क्वेश्चन बना था, बस थोड़ी सी चीज़ें उसमें चेंजेस थी, यानी कि जो पैटर्न है लगातार वही पूछे जा रहा है, कुछ भी चेंजेस पैटर्न में आपको देखने को नहीं मिल रहा है। हमारा यहाँ से कीटनाशक जो कि ऑप्शन नंबर सी में दे रखा है, ये करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा।
सूर्य के व्यापक अध्ययन के लिए निम्नलिखित में से कौन सा इसरो का हाल का वैज्ञानिक मिशन है? यानी कि हाल ही में जो इसरो के द्वारा अभी हाल ही में जो मिशन लॉन्च किया गया है, इसका नाम क्या है? सूर्य के व्यापक अध्ययन के लिए। तो इसका जो नाम रखा गया है, ये I think आप सभी लोगों को पता ही है, इसका नाम है आदित्य एल वन मिशन। यानी कि हमारा फर्स्ट ऑप्शन इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगले क्वेश्चन को देखते हैं, निम्नलिखित में से किसके द्वारा महाराष्ट्र में गणेशोत्सव प्रारंभ किया गया था? तो महाराष्ट्र में गणेशोत्सव जो प्रारंभ किया गया था ये बाल गंगाधर तिलक ने किया था। ये क्वेश्चन हमने कल ही कवर करवाया है आपको। इसमें से काफ़ी ज़्यादा जो क्वेश्चन है वो हम ऑलरेडी हमारी जो एसएससी की सीरीज चल रही है उसमें हम आपको लगातार कवर करवा रहे हैं, टॉप हंड्रेड क्वेश्चंस कवर करवा रहे हैं डेली बेसिस पर। उसमें से चार चार पाँच पाँच क्वेश्चंस ऐसे हैं यहाँ पर जो हमने कवर करवा दिए कई सारी बार। तो देखिए निम्नलिखित में से किसके द्वारा महाराष्ट्र में गणेशोत्सव प्रारंभ करवाया था? देखिए गणेश उत्सव और शिवाजी जो उत्सव है महाराष्ट्र में जो होता है वो भी बाल गंगाधर तिलक ने करवाया था स्टार्ट। तो ध्यान रखिएगा हमारा डी ऑप्शन इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, राष्ट्रीय आंदोलन के प्रथम चरण में कांग्रेस की निम्न में से कौन सी मांग नहीं थी? इनमें से कौन सी मांग नहीं थी कांग्रेस की? तो इसमें से कार्यपालिका एवं न्यायपालिका का एकीकरण ये मांग नहीं थी। डी ऑप्शन हमारा करेक्ट आंसर रहेगा। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसके द्वारा प्रथम बार पाकिस्तान शब्द का प्रयोग किया गया था? पाकिस्तान शब्द का प्रथम बार जो प्रयोग किया गया था किसके द्वारा किया गया था? चौधरी रहमत अली। आई थिंक आप सभी लोगों को पता ही है, काफी इजी क्वेश्चन है। बी ऑप्शन करेक्ट आंसर यहाँ से ही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, निम्नलिखित में से किस वर्ष में नादिर शाह ने भारत पर आक्रमण किया था? नादिर शाह ने भारत पर जो आक्रमण किया था ये सत्रह सौ उनचालीस में किया था। काफी ईजी है, काफी सारे लोगों को पता होगा। अगला क्वेश्चन है, शकों पर विजय प्रांत चंद्रगुप्त द्वितीय ने निम्न में से किस धातु के सिक्के प्रचलित किए थे? शकों पर विजय पाने के बाद में चंद्रगुप्त द्वितीय ने जो सिक्के प्रचलित किए थे इनका नाम क्या है? इनका नाम है चांदी के सिक्के, यानी कि चांदी के सिक्के इन्होंने प्रचलित किए थे। बी ऑप्शन करेक्ट आंसर रहेगा। निम्न में से किस वर्ष में लॉर्ड विलियम बेंटिंक के द्वारा प्रेस स्वतंत्रता प्रदान की गई? तो ये किस वर्ष में की गई थी? सही जवाब हो जाएगा 1835 में। 1835 डी ऑप्शन करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा, ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आर्य मंजू श्रीमूल कल्प निम्न में से किससे संबंधित हैं? आर्य मंजू, आर्य मंजू श्री कल्प मूल ये है और इस किससे संबंधित है ये बेसिकली आपसे पूछा है। आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा महायान से इसका संबंध है। सीधा सीधा फर्स्ट ऑप्शन के साथ में ही करेक्ट आंसर चला जाएगा। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कितनी रियासतें 15 फरवरी 1948 को सौराष्ट्र संघ में मिलाई गई थी? यानी कि सौराष्ट्र संघ में 15 फरवरी 1948 को कितनी रियासतें शामिल की गई थी, मिलाई गई थी? ये आपका करेक्ट आंसर यहाँ से चला जाएगा ऑप्शन नंबर सी 222, सी ऑप्शन करेक्ट आंसर रहेगा।
अगला क्वेश्चन है, वर्ष 1948 में बुंदेलखंड एवं बघेलखंड को जोड़कर कौन सा प्रदेश अस्तित्व में आया? बुंदेलखंड और बघेलखंड को मिलाकर 1948 में किस प्रदेश को अस्तित्व में लाया गया या कौन सा प्रदेश अस्तित्व में आया? विंध्य प्रदेश आपका बी ऑप्शन करेक्ट आंसर रहेगा। किस अधिवेशन में कांग्रेस नरम एवं दरम दल में विभाजित हो गई? तो ये कांग्रेस का कौन सा अधिवेशन था? ये था कांग्रेस का सूरत अधिवेशन, जिसमें कांग्रेस नरम और गरल गरम जो दल है इसमें विभाजित हो गई थी। बी ऑप्शन करेक्ट आंसर रहेगा। अगला क्वेश्चन है हमारा, निम्नलिखित में से कौन सा मानव अधिकार जो है ये राष्ट्रीय मानव अधिकार आयोग के दायरे में नहीं आता है? कौन सा अधिकार जो है जो मानव अधिकार आयोग की दायरे में नहीं आता है, आपको बताना है। आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा शिक्षा के से संबंधित जो अधिकार है ये। तो ये मानव अधिकार राष्ट्रीय मानव अधिकार आयोग के दायरे में नहीं आता है। बी ऑप्शन करेक्ट आंसर रहेगा। अगला क्वेश्चन है, राष्ट्रीय अनुसूचित जनजाति आयोग के अध्यक्ष और उपाध्यक्ष के अतिरिक्त सदस्यों की कुल संख्या कितनी होती है? करेक्ट आंसर यहाँ से हो जाएगा आपका तीन, तीन और अन्य सदस्य होते हैं, यानी कि आपका सी ऑप्शन करेक्ट आंसर है। राष्ट्रीय हरित अधिकरण एनजीटी है ना, नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल, इसका मुख्यालय कहाँ स्थित है? काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। और हमने आ, हमारा जो नया चैनल एग्जाम टाउन, उस पर वर्तमान में कौन क्या वाली वीडियो है उसमें हम आपको कवर करवाते हैं कि एनजीटी के वर्तमान में कौन है, प्रमुख कौन है और इससे रिलेटेड इसकी स्थापना कब हुई, मुख्यालय कहाँ पर है और क्या काम करता है, क्या इसका उद्देश्य है, ये सारी चीज़ें कवर करवाते हैं। तो काफ़ी सारे क्वेश्चंस तो वहीं से भी आपके बने हैं। राष्ट्रीय हरित अधिकरण एनजीटी का जो मुख्यालय है ये नई दिल्ली में स्थित है। आपका यहाँ से ऑप्शन नंबर बीस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत के नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक अधिकतम कितने वर्षों के लिए अपना पद धारण कर सकते हैं? तो ये अधिकतम कितने वर्षों के लिए पद धारण कर सकते हैं? तो छह वर्षों के लिए अधिकतम ये अपना पद धारण करते कर सकते हैं। सी ऑप्शन करेक्ट आंसर रहेगा। सिविल सेवा परीक्षा की समीक्षा हेतु संघ लोक सेवा आयोग ने जुलाई 2000 में किसकी अध्यक्षता में एक समिति का गठन किया? आपका यहाँ से करेक्ट आंसर हो जाएगा प्रोफेसर योगेंद्र कुमार अलग के अध्यक्षता में इन्होंने एक समिति का गठन किया है। डी ऑप्शन यहाँ से करेक्ट आंसर आपका चला जाएगा। अगला क्वेश्चन है, बारहवें वित्त आयोग के अध्यक्ष कौन थे? काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। सही जवाब आपका हो जाएगा option number B doctor C Rangarajan, यानी कि doctor C Rangarajan B option correct answer रहेगा। बारहवें वित्त आयोग के ये अध्यक्ष थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राष्ट्रीय महिला आयोग से राष्ट्रीय महिला आयोग के कार्य निर्दिष्ट हैं। करेक्ट आंसर क्या रहेगा? राष्ट्रीय महिला आयोग अधिनियम 1990 की धारा 10 में निर्दिष्ट है महिला आयोग के कार्य। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद लोक सेवा आयोगों के व्यय से संबंधित है? यानी कि भारतीय लोक सेवा आयोग के भारतीय संविधान का जो अनुच्छेद है लोक सेवा आयोगों से के व्यय से संबंधित है, ये कौन सा आर्टिकल है भारतीय संविधान का, कॉन्स्टिट्यूशन का? तो यहाँ से आपका करेक्ट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर सी अनुच्छेद 322, यानी कि सी ऑप्शन करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, योजना आयोग के स्थान पर एक नई संस्था नीति आयोग का गठन कब किया गया? काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, काफी बार इस क्वेश्चन को हम कवर करवा चुके हैं हमारे वीडियो सीरीज में। योजना आयोग के स्थान पर नई संस्था नीति आयोग का जो गठन किया गया ये किया गया 1 जनवरी 2015 को। हमारा सी ऑप्शन इस क्वेश्चन का आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्या रहेगा? Option number C.
नेक्स्ट क्वेश्चन है, खाद्य संरक्षण आयोग निम्नलिखित में से किस अधिनियम के अंतर्गत स्थापित एक वैधानिक निकाय है? तो ये जो स्थापित किया गया है, ये राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा अधिनियम 2013 के तहत स्थापित किया गया है, के अंतर्गत स्थापित एक वैधानिक निकाय है। फर्स्ट ऑप्शन करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं हम। क्वेश्चन नेक्स्ट है 1980 में भारत में कितने बैंकों का राष्ट्रीयकरण किया गया था? काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है गाइस। भारत में बैंकों का जो राष्ट्रीयकरण हुआ था ये हुआ था 1969 में और 1980 में, 1980 में और उन्नीस सौ उनसत्तर में। उन्नीस सौ उनसत्तर में भारत में 14 बैंकों का राष्ट्रीयकरण हुआ था, आपको पता होना चाहिए। और 1980 में भारत में कितने बैंकों का राष्ट्रीयकरण हुआ था ये आई थिंक आप सभी लोगों को पता ही है, ये हुआ था छह बैंकों का। तो यहाँ से हमारा ऑप्शन नंबर बी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय लघु उद्योग विकास बैंक सिडबी की स्थापना कब हुई थी? काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। सिडबी की स्थापना कब हुई थी? सही जवाब आपका हो जाएगा अप्रैल 1990 में। फर्स्ट ऑप्शन करेक्ट आंसर है। नाबार्ड की स्थापना आपसे आपका क्वेश्चन बना है, यानी एनजीटी सिडबी हो गई, इसके अलावा नाबार्ड हो गई और आपकी ये राष्ट्रीय बैंक का ये ये काफी इजी क्वेश्चन है, यानी कि कुल मिलाकर अगर यूं कहें तो ये तो आपको किसी भी हाल में गलत आपके होने ही नहीं चाहिए। नाबार्ड की जो स्थापना हुई थी कब की गई थी, ये आपका क्वेश्चन बना है। आपका करेक्ट आंसर यहाँ से चला जाएगा 12 जुलाई उन्नीस सौ बयासी को, सी ऑप्शन के साथ में करेक्ट आंसर रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राष्ट्रपति के चुनाव के लिए निर्वाचन मंडल में कौन से सदस्य शामिल होते हैं? काफी ज्यादा इजी क्वेश्चन है, सही जवाब आपका सी ऑप्शन के साथ में चला जाएगा, ऑप्शन नंबर सी, यानी कि संसद के दोनों सदनों के निर्वाचित सदस्य और राज्य विधानसभाओं के निर्वाचित सदस्य जो है इसमें शामिल होते हैं। अगला है, राज्य के नीति निर्देशक तत्वों की व्याख्या भारतीय संविधान के पार्ट फोर ए में की गई है और यह व्यवस्था किस देश के संविधान से ली गई है? काफी ज्यादा इजी क्वेश्चन है, आपका जो करेक्ट आंसर यहाँ से हो जाएगा ये रहेगा, यानी कि ये जो राज्य के नीति निर्देशक तत्व है डीपीएसपी, डीपीएसपी ये जो लिए गए किस देश से लिए गए, तो आयरलैंड से लिए गए, आयरलैंड हमारा डी ऑप्शन करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संसद का निर्माण निम्नलिखित में से किसके द्वारा होता है? संसद का जो निर्माण होता है किसको मिलाकर होता है, तो लोकसभा, राज्यसभा और राष्ट्रपति को मिलाकर होता है। किनके द्वारा होता है? इनके ही द्वारा होता है। सी ऑप्शन करेक्ट आंसर रहेगा। ये भी छोटे बच्चे से आप करवा लीजिएगा, लगा देगा, आपका काफी इजी क्वेश्चन है, है ना। हम ये नहीं बोल रहे हैं आपसे कि ये पेपर इजी है, क्वेश्चन हम आपको बता रहे हैं कि ये क्वेश्चन इजी है और ये टफ है, है ना। पैटर्न का जो लेवल है वही लेवल है, है ना, इतना ज़्यादा इजी भी नहीं है तो इतना ज़्यादा टफ भी नहीं है, यानी कि कुल मिलाकर जिस टाइप का पीएससी के हिसाब से पेपर होना था सेम पैटर्न है। यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन को हम देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, शिक्षा का अधिकार किस संविधान संशोधन द्वारा मौलिक अधिकार में शामिल किया गया? शिक्षा का अधिकार किस संविधान संशोधन के द्वारा मौलिक अधिकार में शामिल किया गया? बिल्कुल हलवा क्वेश्चन है, आप सभी को ये क्वेश्चंस बिल्कुल पता ही होंगे, यानी कि देखते ही सही आपने तुरंत से लगा दिए होंगे। हमारा करेक्ट आंसर यहाँ से चला जाएगा छियासीवा संविधान संशोधन, तो यहाँ से हमारा ऑप्शन नंबर डी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर रहेगा।
अगला क्वेश्चन है, अनुच्छेद इक्यावन का मौलिक कर्तव्य की व्याख्या करता है। फिलहाल कितने मौलिक कर्तव्यों का उल्लेख है, ये भी काफी हलवा क्वेश्चन है। देखिए इसकी जो संख्या है वर्तमान में यह है इलेवन यानी ग्यारह, बी ऑप्शन करेक्ट आंसर रहेगा। अगला क्वेश्चन है, किस संविधान संशोधन के द्वारा प्रस्तावना में समाजवादी शब्द जोड़ा गया, ये भी काफी हलवा क्वेश्चन है। क्लियर है, इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर रहेगा बयालीसवां संविधान संशोधन, यानी कि सी ऑप्शन इस क्वेश्चन का आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संविधान सभा का निर्माण किस योजना के तहत किया गया, है ना। काफी इजी इजी क्वेश्चंस अब देखने को आपको मिल रहे हैं, है ना। संविधान सभा का निर्माण किस योजना के तहत किया गया, आप सभी को बताइए। इसका जो निर्माण हुआ है ये हुआ है कैबिनेट मिशन योजना के तहत। कैबिनेट मिशन योजना हमारा बी ऑप्शन करेक्ट आंसर यहाँ से हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन ये देखते हैं, ये थोड़ा सा हो सकता है इसका पैटर्न थोड़ा सा हाई हो। निम्नलिखित युग्मों का मिलान करते हुए सही कोड की पहचान कीजिएगा। हो सकता है इसमें से आपको थोड़ी सी दिक्कत आए अटेम्प्ट करने में, और टाइम भी इसमें आपको आई थिंक लगा होगा। अगर आपको पता होगा सारी चीज़ें तो खैर फिर कोई दिक्कत आपको नहीं हुई हुई है। अब यहाँ पर हम देखते हैं, पहले दे रखा है आपको, देखिए पहले दे रखा है आपको नो क्रेक, इसका संबंध कहाँ से है, मानस, सिमलीपाल और शेषाचलम। क्लियर है? तो इस हिसाब से आपको थोड़ा सा मिलाना है, इस हिसाब से आपको थोड़ा सा मिलाना है कि आपका करेक्ट आंसर लग जाए, क्योंकि इसमें गलत होने के चांसेस काफ़ी ज़्यादा होते हैं। अगर आपने अच्छी खासी प्रैक्टिस कर रखी है तो फिर कोई आपको दिक्कत नहीं होगी। क्लियर है? तो यहाँ पर देखिए पहले में जो आएगा ये नो क्रेम मानस, जिसका पता हो पहले आप लगा लीजिएगा। सिमलीपाल कहाँ पर है, सिमलीपाल अगर तीसरे का आपको पता है सिमलीपाल, तो सिमलीपाल को हमको पता है कहाँ पर है, ये उड़ीसा में आता है, तो तीसरा हो जाएगा। इसके अलावा मानस का पता है, मानस है ना, मानस आता है आपका, मानस आता है असम में, है ना, तो ये हमारा दो गया। इसके बाद में शेषाचलम बचा है, तो ये आता है आपका कहाँ पर, आंध्र प्रदेश में, तो ये आपका शेषाचलम हो गया। और एक ही बचा है कौन सा, नोकरे, ये आपका मेघालय हो गया। तो यहाँ से हमारा ये एक हो गया, तो एक तीन है ना, पहले नंबर पर कौन सा आएगा, बी, फिर आएगा आपका डी, और फिर आएगा ए, और फिर C, B D S C. B D S C कौन से में दिख रहा है आपको, B D C A B D, ये फर्स्ट वाले में। तो हमारा फर्स्ट ऑप्शन इस क्वेश्चन का आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा, फर्स्ट बिल्कुल आपका करेक्ट आंसर रहेगा। अगला क्वेश्चन है, भूमिगत ताप के उपयोग का प्रथम सफल प्रयास कहाँ किया गया? भूमिगत ताप के उपयोग का जो प्रथम प्रयास किया गया यह कहाँ पर किया गया, ये आपको क्लिक करना है। आपका करेक्ट आंसर यहाँ से हो जाएगा बॉयज है E R Idaho U S A, यानी कि फर्स्ट ऑप्शन इस क्वेश्चन का आपका करेक्ट आंसर रहेगा। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसे मेल मोलेसिस बेसिन भी कहा जाता है? मोलेसिस बेसिन किसे कहा जाता है? मणिपुर, त्रिपुरा, मिजोरम और नागालैंड। काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। आपका करेक्ट आंसर यहाँ से मिजोरम रहेगा। मिजोरम को मोलेसिस बेसिन भी कहा जाता है। सी ऑप्शन के साथ में इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर रहेगा। अगले क्वेश्चन को देखते हैं हम। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, टाटीपाका तेल रिफाइनरी कहाँ स्थित है? टाटीपाका जो तेल रिफाइनरी है ये देखने को मिलती है आंध्र प्रदेश में। आंध्र प्रदेश हमारा सी ऑप्शन करेक्ट आंसर हो जाएगा, सी ऑप्शन।
नहीं, अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित सागर में, सागरों में से कौन सा गाजा स्ट्रिप के पास स्थित है, है ना। इन सागर में से ये चार ऑप्शन आपको दे रखे हैं, तो इनमें से गाजा स्ट्रिप के पास में कौन सा सागर स्थित है? भूमध्य सागर जो आपका है ये गाजा स्ट्रिप के पास में स्थित है। फर्स्ट ऑप्शन करेक्ट आंसर रहेगा। अगला क्वेश्चन है, सही मिलान आपको करना है, जोड़ी आपको दे रखी है, इसका सही मिलान आपको करना है। क्लियर है? तो सही मिलान किस तरह से आपको करना है, यहाँ पर चार ऑप्शन आपको दे रखे हैं, बेलाडीला, केंदुधर, केंदुझर, बालाघाट, केंद्रमुख। तो बालाघाट तो आप सभी को आई थिंक पता होगा, ये मध्य प्रदेश में आता है, तो ये हमारा तीसरा हो गया। क्लियर है? ये तीसरा हो गया बालाघाट वाला, तीसरे का आपका डी हो गया। इसके अलावा अगर अपन पहले ये बेलाडीला की देखें तो बेलाडीला जो है ये आपका छत्तीसगढ़ में आता है, तो ये एक हो गया। केंद्रुझर कहाँ पर आता है, पहले केंद्रुमुख देख लेते हैं, केंद्रुमुख, तो ये जो आता है केंद्रुमुख, देखिए ये यहाँ पर आ गया बालाघाट मध्य प्रदेश, क्लियर है डी में। और केंद्रुमुख जो आता है ये आता है कर्नाटक में, कर्नाटक। अब एक ही बचा है आपका केंद्रुझर, और ये केंदुझर जो आता है ये आपका आता है ओडिशा में, तो यहाँ पर सेकंड हो जाएगा, यानी कि हमारा जो बनेगा ये C A D B, C A D B, यानी कि हमारा बी ऑप्शन जो दे रखा है आपको ये बिल्कुल इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन को हम देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से पटल विरूपण प्रक्रिया के अंतर्गत कौन सी प्रक्रिया नहीं आती है? पटल विरूपण प्रक्रिया के अंतर्गत कौन सी प्रक्रिया नहीं आती है? चार ऑप्शन आपको दे रखे हैं, क्लियर है? आपका जो करेक्ट आंसर यहाँ से हो जाएगा यह होगा विषमांगी, यानी कि बी ऑप्शन करेक्ट आंसर चला जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राज्यों के अधिकतम से न्यूनतम साक्षरता अनुसार सही क्रम को इंगित कीजिएगा। भारतीय जनगणना 2011 के अनुसार, यानी कि अधिकतम से न्यूनतम साक्षरता दर किस राज्य, किन राज्यों में देखने को मिलती है? तो सबसे ज़्यादा तो केरल में ही है, तो केरल पहले नंबर पर ही दे रखा है, तो उसमें कोई दिक्कत नहीं है। उसके आगे बढ़ते हैं, उसके बाद में कौन सा राज्य आता है जहां पर साक्षरता दर सबसे अधिक से न्यूनतम है? केरल के बाद में कौन सा स्टेट आता है, इस तरह से आपको क्लिक करना है। तो केरल के बाद में आता है मिजोरम, और मिजोरम के बाद में आता है गोवा, गोवा के बाद में त्रिपुरा आता है, यानी कि हमारा जो ऑप्शन नंबर डी है ये आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर इस क्वेश्चन का हो जाएगा। क्लियर है? डी ऑप्शन इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर रहेगा। अगला क्वेश्चन है, नासिक जिले के त्रिंबक पहाड़ियों से निकलने वाली इनमें से कौन सी नदी है? तो नासिक जिले के नासिक जिले के त्रिंबक पहाड़ियों से निकलने वाली जो नदी है ये नदी है वैतरणा नदी, Vaitarna, D option correct answer रहेगा। अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सी वायुमंडलीय परत जलवायु और मौसम के सभी में सभी परिवर्तनों के लिए जानी जाती है? मौसम और वायु जलवायु संबंधित जो परिवर्तनों के लिए जाने जाने वाली परत है, इस परत का नाम आई थिंक आप सभी लोगों को पता ही है, क्षोभ मंडल इसको बोला जाता है, क्षोभ मंडल, डी ऑप्शन करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्लियर है? अगला क्वेश्चन है हमारा, निम्नलिखित में से कौन सा थर्मल पावर स्टेशन अनूपपुर जिले के चचाई में स्थित है? अनूपपुर जिले के चचाई में जो स्थित थर्मल पावर प्लांट है इसका नाम है अमरकंटक पावर स्टेशन इसको बोला जाता है। बी ऑप्शन करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वर्ष 2020-21 में मध्य प्रदेश में कपास उत्पादन में निम्नलिखित में से कौन सा जिला प्रथम स्थान पर है? देखिए कपास उत्पादन में मध्य प्रदेश के दो ही जिले सबसे ज़्यादा फेमस है, एक तो खंडवा और दूसरा खरगोन। यहाँ पर खंडवा आपको ऑप्शन में दे नहीं रखा, तो खरगोन आपका ऑप्शन नंबर बीस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आपका चला जाएगा, option number B Khargone. Clear है? नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। बुनियादी सड़क सांख्यिकी वर्ष 2018-19 के अनुसार मध्य प्रदेश के सड़क मार्गों के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है? आपका जो करेक्ट आंसर यहाँ से चला जाएगा, ये यहाँ से चला जाएगा, देखिए कौन सा जाएगा, देखिए ये जाएगा सड़क घनत्व में यहाँ राज्य देश में प्रथम स्थान पर है, यानी मध्य प्रदेश जो है पहले नंबर पर है। डी ऑप्शन सही जवाब रहेगा। अगला क्वेश्चन है, वर्ष 2021-22 में भारत में तांबा उत्पादन में मध्य प्रदेश किस स्थान पर है? अब देखिए कितने सारे करंट अफेयर के क्वेश्चन आपसे बन रहे हैं। वर्ष 2020-21 में 21-22 में तांबा उत्पादन में मध्य प्रदेश किस स्थान पर है, ये आपसे पूछा गया है। तो मध्य प्रदेश इसमें पहले नंबर पर है, है ना, मध्य प्रदेश पहले नंबर पर, सी ऑप्शन करेक्ट आंसर रहेगा। अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से मध्य प्रदेश की कौन सी नदी तीन राज्यों में प्रवाहित होती है? मध्य प्रदेश की कौन सी नदी है जो तीन राज्यों में प्रवाहित होती है? इसका नाम आपको बताना है, केन, सोनार, माही और बेतवा। आपका करेक्ट आंसर माही रहेगा, माही नदी, सी ऑप्शन करेक्ट आंसर रहेगा। एक और इंटरेस्टिंग फैक्ट हम आपको बता दें, कर्क रेखा जो है इस नदी को दो बार काटती है, यानी कि ये जो नदी है कर्क रेखा को दो बार काटती है, इस तरह से क्वेश्चन बनता है। तो याद रखिएगा भारत की एकमात्र नदी है जो कर्क रेखा को दो बार काटती है, माही नदी, धार से ये निकलती है मध्य प्रदेश से। अगला क्वेश्चन है हमारा, निम्नलिखित में से कौन सी विशेषता मध्य प्रदेश की काली मिट्टी के संदर्भ में सही नहीं है? आपका यहाँ से करेक्ट आंसर हो जाएगा, काली मिट्टी में रेत की जो मात्रा होती है ये अधिक होती है, यानी कि ये सही नहीं है। आपसे क्या पूछा है, सही नहीं है, तो ये सही नहीं है, इसमें रेत बिल्कुल भी नहीं होती है, तो ये सही नहीं है। सी ऑप्शन इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर रहेगा। बाकी सभी काली मिट्टी से रिलेटेड ही ऑप्शन आपको मिले हैं। अगला क्वेश्चन है हमारा, पूर्णा नदी निम्नलिखित में से किसकी सहायक नदी है? पूर्णा नदी किसकी सहायक नदी है? काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। सही जवाब हो जाएगा ताप्ती नदी की, बी ऑप्शन करेक्ट आंसर रहेगा। मध्य प्रदेश की जलवायु के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है? कौन सा कथन सही नहीं है जलवायु से रिलेटेड है मध्य प्रदेश की? तो इनमें से राज्य के दक्षिण भाग में शीतोष्ण कटिबंधीय जलवायु पाई जाती है, तो ये पॉइंट बिल्कुल भी सही नहीं है, है ना, सी ऑप्शन करेक्ट आंसर रहेगा। अगला क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश में किस प्रकार के वन नहीं पाए जाते हैं? तो मध्य प्रदेश में जो वन पाए जाते हैं, देखिए उष्णकटिबंधीय आर्द्र पर्जन्य वन पाए जाते हैं, उप आर्द्र पहाड़ी वन पाए जाते हैं, कांटेदार वन भी पाए जाते हैं। बाकी मध्य प्रदेश में अल्पाइन जो वन है, अल्पाइन वन ये देखने को नहीं मिलते, तो डी ऑप्शन करेक्ट आंसर रहेगा। अगला क्वेश्चन है, बीजागढ़ की पहाड़ी निम्नलिखित में से किस पर्वत श्रेणी में स्थित है? बीजागढ़ की पहाड़ी जो देखने को मिलती है ये सतपुड़ा श्रेणी में देखने को मिलती है, फर्स्ट ऑप्शन करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है हमारा, टंटिया मामा आर्थिक कल्याण योजना का उद्देश्य क्या है?
टांटिया मामा आर्थिक कल्याण योजना का जो मुख्य उद्देश्य है ये क्या है? तो ये है अनुसूचित जनजाति के बीपीएल श्रेणी के लाभार्थियों को नए उद्योगों व्यवसाय के लिए कम लागत वाले उपकरण और कार्यशील पूंजी की आपूर्ति करना, ये बी ऑप्शन है और ये टांटिया मामा आर्थिक कल्याण योजना का उद्देश्य है। अगला क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश के किस शहर में ट्रांसफार्मर और संबंध उत्पादों के उत्पादन के लिए समर्पित क्लस्टर है? यानी कि ये ट्रांसफार्मर और संबंध उत्पादों के उत्पादन यहाँ पर किया जाता है, किस शहर में किया जाता है ये शहर आपसे पूछा है। तो यहाँ से हमारा जो करेक्ट आंसर रहेगा ये ऑप्शन नंबर सी रहेगा, भोपाल में। सी ऑप्शन इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है हमारा, व्यवसाय सुधार कार्य योजना बिजनेस रिफॉर्म एक्शन प्लान 2020 के लिए राज्यों के मूल्यांकन में मध्य प्रदेश का प्रदर्शन कैसा रहा? तो इसमें जो मध्य प्रदेश का प्रदर्शन रहा ये मध्य प्रदेश को अचीवर्स का दर्जा इसमें दिया गया, डी ऑप्शन सही जवाब हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश के निम्नलिखित जिलों को 2011 की जनगणना के अनुसार उनकी दस की जनसंख्या वृद्धि दर 2001 से 2011 के क्रम में निम्नतम से उच्चतम व्यवस्थित करें, है ना। दस की जनसंख्या वृद्धि दर आपसे पूछिए 2001 से 11 के बीच में निम्न से उच्च की आपको व्यवस्थित करना है, निम्न से उच्च की ओर, यानी सबसे कम उसके बाद में आपको बढ़ते क्रम में लिखना है। 2011 के अनुसार आपको लिखना है ये डेटा। दो यहाँ से आपका जो करेक्ट आंसर चला जाएगा ये अनूपपुर के फेवर में जाएगा, यानी कि बी ऑप्शन अनूपपुर पहले आएगा, फिर बैतूल, छिंदवाड़ा और मंदसौर। बी ऑप्शन हमारा करेक्ट आंसर इस क्वेश्चन का चला जाएगा। अगला क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश राज्य नीति एवं योजना आयोग रिपोर्ट 2023 के अनुसार मध्य प्रदेश के किस जिले में बहु बहुआयामी गरीबी में सबसे अधिक सुधार देखा गया है? ये 2023 का मध्य प्रदेश करंट अफेयर का क्वेश्चन है। इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा, इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर हो जाएगा ये अलीराजपुर होगा। Alirajpur D option correct answer चला जाएगा। अगला क्वेश्चन है, भारत में स्थानीय स्वशासन के जनक कौन थे? काफी ज्यादा इजी क्वेश्चन है। भारत में स्थानीय स्वशासन के जनक कौन थे? इनका नाम है लॉर्ड रिपन। लॉर्ड रिपन आपका इस क्वेश्चन का बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा, डी ऑप्शन करेक्ट आंसर रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, भारतीय संविधान के किस संशोधन द्वारा नगर पालिका कानूनों को अद्यतन बना दिया गया है, है ना। तो ये जो बनाया गया है ये बनाया गया है चौहत्तर अनुच्छेद चौहत्तर के तहत, यानी कि संशोधन जो चौहत्तर है भारतीय संविधान के चौहत्तरवें संशोधन द्वारा नगरपालिका कानूनों को अद्यतन बना दिया गया है। हमारा सी ऑप्शन इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन मध्य प्रदेश विधानसभा के प्रथम अध्यक्ष थे? मध्य प्रदेश विधानसभा के जो प्रथम अध्यक्ष थे, काफी इजी क्वेश्चन है, आई थिंक आप सभी लोगों को पता ही होगा, Pandit Kunjilal Dubey, D option correct answer हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, कोई विधेयक धन विधेयक है या नहीं, इसका निर्णय राज्य में कौन लेता है? देखिए केंद्र में इसका निर्णय लोकसभा अध्यक्ष लेता है और राज्य में जो इसका निर्णय लेते हैं ये लेते हैं विधानसभा अध्यक्ष, यानी कि सी ऑप्शन इस क्वेश्चन का सही जवाब हो जाएगा।
एंड लास्ट क्वेश्चन आपका निकल कर आ रहा है, उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों की अधिकतम आयु सीमा कितनी होती है? उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों की अधिकतम जो आयु सीमा होती है ये होती है बासठ वर्ष। और उच्च न्यायालय के अलावा अगर अपन बात करें सर्वोच्च न्यायालय की तो इसमें 65 होती है, पैंसठ वर्ष। ध्यान रखिएगा, उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों की अधिकतम आयु सीमा बासठ होती है और सर्वोच्च न्यायालय की होती है पैंसठ। याद रखिएगा गाइस, यहाँ पर हमने टॉप हंड्रेड क्वेश्चंस जितने भी आपके एग्जाम में पूछे गए सारे एक्यूरेट एनालिसिस हमने कवर करवा दिया है। अब आपने कितना स्कोर किया है, कितना स्कोर आपका हुआ है, आई थिंक आपको आइडिया लग चुका होगा। और आपके अकॉर्डिंग पैटर्न कैसा था इस एग्जाम में, आपको किस तरह का पैटर्न देखने को मिला है, आप हमें कमेंट में कमेंट करके बताइएगा। साथ ही आपके जो भी डाउट हो वो भी आप हमें कमेंट में कमेंट करके बता दीजिएगा। साथ ही आप सभी से रिक्वेस्ट है गाइस कि वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए अपने दोस्तों के साथ में। साथ ही चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पर सेलेक्ट कर दीजिएगा ताकि जो भी नया वीडियो आए सबसे पहले आप सभी के पास में पहुंच पाए। क्लियर है? तो मिलते हैं हमारे नेक्स्ट स्टडी वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।